हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
इकतीस हजार करोड़ का घोटाला हुआ है, मगर टीवी वाले गाय और तीन तलाक दिखा रहे हैं, ये शर्मनाक है। संजय सिंह। कोबरा पोस्ट द्वारा किए गए सनसनीखेज खुलासे में मीडिया ने जिस तरह की खामोशी साध रखी है, उससे एक बात तो साफ हो गई है कि प्राइवेट कंपनी और BJP के बीच आपसी डील हुई है। दीवान हाउसिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड पर इकतीस हजार करोड़ से ज्यादा की हेराफेरी का आरोप है। डीएचएफएल ने हेराफेरी अपनी उन तीन शेल कंपनियों के जरिए की है जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को तकरीबन 20 करोड़ रुपए का चंदा दिया है। दावा किया जा रहा है कि इन सेल कंपनियों ने 2014 से 17 के बीच अवैध रूप से भाजपा को लगभग 20 करोड़ रुपए का चंदा दिया। इकहत्तर सालों में कुछ नहीं बदला। 1948 में बापू को गोली मारी और अब उनके पुतले को। विनोद कपड़ी। चरमपंथी संगठन हिंदू महासभा की एक और शर्मनाक हरकत सामने आई है। पूजा पांडे ने महात्मा गांधी की मूर्ति पर गोडसे स्टाइल में एक के बाद एक तीन गोलियां दागी। गोली लगने के बाद कृत्रिम तौर पर बापू के पुतले से खून बहते हुए भी दिखाया गया। इसके अलावा महात्मा गांधी के हत्यारे गोडसे का महिमा मंडन करते हुए उसकी तस्वीर को माला भी पहनाई गई और महात्मा नाथूराम गोडसे जिंदाबाद के नारे भी लगाए गए। आरबीआई और ईडी की नाक के नीचे इकतीस हजार करोड़ के घोटाले का खेल चलता रहा। Modi की एजेंसियां क्या कर रही थी? कोबरा पोस्ट वेबसाइट ने इकतीस हजार करोड़ के कथित घोटाला के पर्दाफाश किया है। कोबरा पोस्ट का कहना है कि सार्वजनिक रूप से उपलब्ध दस्तावेजों के विश्लेषण से ही घोटाले का पता चलता है। ये पैसा किसी कंपनी का नहीं है, बल्कि जनता का पैसा, जिसे अलग-अलग कंपनियां बनाकर उसके खाते में डाला जाता है। ये कंपनियां भी उन्हीं प्रमोटर की होती है जो लोन का पैसा इन्हें देते हैं। कोबरा का मानना है कि यह भारतीय इतिहास का सबसे बड़ा बैंकिंग घोटाला है। अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी का दावा, लोकसभा चुनाव के पहले BJP करवा सकती है सांप्रदायिक दंगे। भारत में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी ने बड़ा दावा किया है। एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि चुनाव से पहले सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी भारत में सांप्रदायिक दंगे करवा सकती है। Director of national intelligence Dan Coats द्वारा तैयार की गई इस रिपोर्ट को अमेरिकी सीनेट की सेलेक्ट कमेटी के सामने पेश किया गया है, जिसमें इस बात की आशंका जताई गई है कि अगर प्रधानमंत्री NarendraModi की भारतीय जनता पार्टी हिंदू राष्ट्रवादी मुद्दों पर आगे बढ़ती है तो भारत में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले सांप्रदायिक हिंसा की भावनाएं बढ़ सकती है। असम विरोध के डर से BJP की रैली में उतरवाई गई मासूम की जैकेट, मां का रोता हुआ वीडियो वायरल हुआ। देश भर में हो रहे विरोध प्रदर्शन से भारतीय जनता पार्टी अब इतना घबरा गई है कि उसे एक मासूम की काली जैकेट भी विरोध का प्रतीक नजर आ रही है। विरोध के डर से असम में मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल के एक कार्यक्रम में सुरक्षाकर्मियों ने एक तीन साल के बच्चे की काली जैकेट उतरवा दी। मामला असम के विश्वनाथ जिले का है, जहां 29 जनवरी को सीएम सर्बानंद सोनोवाल की रैली थी। इस रैली में एक महिला ने अपने तीन साल के बच्चे के साथ पहुँची थी। बच्चे ने काले रंग की जैकेट पहनी हुई थी, जिसे देखकर सुरक्षा कर्मियों ने उसे रोक लिया और विरोध के डर से कड़ाके की ठंड के बावजूद महिला से बच्चे की जैकेट उतार कर रैली में शामिल होने को कहा। खुशी की बात है कि BJP के लोग साहिब की नौटंकी को नापसंद और राहुल गांधी की मानवता को पसंद कर रहे हैं। अप्सरा रेड्डी। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी अपने बेहतरीन अंदाज से इन दिनों अपने विरोधियों का भी दिल जीतते नजर आ रहे हैं। गोवा के डिप्टी स्पीकर एवं BJP के विधायक माइकल लोबो ने उनके अंदाज की तारीफ की है। BJP विधायक ने कहा कि राहुल गांधी बहुत ही सिंपल आदमी हैं। गोवा और भारत को उनके जैसे नेताओं की जरूरत है। दरअसल मंगलवार को राहुल गांधी ने मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर की तबीयत का हालचाल लेने के लिए उनसे मुलाकात की थी। गांधी की पुण्यतिथि पर आरएसएस ने नहीं व्यक्त किया शोक। क्या 1948 की तरह जश्न मनाने में व्यस्त है संघ? राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की इकहत्तरवीं पुण्यतिथि पर पूरा देश गांधी के विचारों को याद कर रहा है, उनकी हत्या करने वाली विचारधारा की निंदा कर रहा है। लेकिन खुद को दुनिया का सबसे बड़ा संगठन कहने वाली संस्था आरएसएस राष्ट्रपिता की पुण्यतिथि पर चुप्पी साधे हुए है क्यों? गांधी की पुण्यतिथि पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तरफ से ना कोई प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है, ना कोई ट्वीट किया गया है और ना ही कोई फेसबुक पोस्ट की गई है। एकदम सन्नाटा फैला है आरएसएस सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर, ऐसा क्यों? गांधी की हत्या पर पटेल ने लिखा था, हिंदुओं की रक्षा के नाम पर मुस्लिमों के खिलाफ नफरत फैलाती है आरएसएस। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की इकहत्तरवीं पुण्यतिथि है। 30 जनवरी 1948 को दिल्ली में बिरला हाउस के बाहर कट्टर हिंदुवादी नाथूराम गोडसे ने गांधी की हत्या कर दी थी। करीब शाम पाँच बजे गोडसे ने अपनी सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल से गांधी के सीने में तीन गोलियाँ दाग दी थी। दो गोलियाँ शरीर से होते हुए बाहर निकल गई, जबकि एक गोली उनके शरीर में ही फंसकर रह गई और गांधी ने दम तोड़ दिया। गांधी की इकहत्तरवीं पुण्यतिथि पर देश गांधी के विचारों को याद कर रहा है, साथ ही गोडसे की विचारधारा से मुक्ति पाने की भी चर्चा हो रही है। गांधी के पुतले पर गोली चलाने वाली भगवाधारी साध्वी है BJP की करीबी शिवराज सिंह चौहान और उमा भारती के साथ फोटो वायरल। महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के दिन 30 जनवरी को बापू की प्रतिमा पर गोली चलाने वाली हिंदू महासभा की नेता पूजा शगुन पांडे की तार BJP के बड़े नेताओं के साथ जुड़े हैं। उनकी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें पूजा BJP के दिग्गज नेताओं, मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री उमा भारती के साथ नजर आ रही हैं। गोवा के BJP विधायक ने की राहुल गांधी की तारीफ, कहा राहुल जैसे नेताओं की गोवा और भारत को जरूरत है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी अपने बेहतरीन अंदाज से इन दिनों अपने विरोधियों का भी दिल जीतते नजर आ रहे हैं। गोवा के डिप्टी स्पीकर एवं BJP के विधायक माइकल लोबो ने उनके अंदाज की तारीफ की है। BJP विधायक ने कहा कि राहुल गांधी बहुत ही सिंपल आदमी हैं, गोवा और भारत को उनके जैसे नेताओं की जरूरत है। मंगलवार को राहुल गांधी ने मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर की तबीयत का हालचाल लेने के लिए उनसे मुलाकात की थी। राहुल गांधी ने इसी अंदाज ने BJP विधायक माइकल लोबो को काफी प्रभावित किया।
जिस चंदा कोचर को बचाने के लिए अरुण जेटली सीबीआई को धमका रहे थे, वो बैंक धोखाधड़ी में दोषी करार दी गई। जिस चंदा कोचर को बचाने के लिए वित्त मंत्री अरुण जेटली अमेरिका में बैठकर सीबीआई को धमका रहे थे, वो जाँच में दोषी पाई गई है। आईसीआईसीआई बैंक की स्वतंत्र जाँच ने माना है कि बैंक की पूर्व सीईओ और एमडी चंदा कोचर ने नियमों को ताक पर रखकर लोन दिया था। इसके साथ ही बैंक ने चंदा कोचर को बर्खास्त करते हुए बाहर का रास्ता दिखा दिया है। दोषी पाए जाने के बाद आईसीआईसीआई बैंक चंदा कोचर से करोड़ों रुपए के बोनस और इंक्रीमेंट को वसूलेगा। तस्वीर बापू की है, इसीलिए कोई बात नहीं। अगर Modi जी की होती तो देशद्रोह बता जेल भेज दिया जाता। मीसा भारती। चरमपंथी संगठन हिंदू महासभा की एक और शर्मनाक हरकत सामने आई है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में हिंदू सभा की राष्ट्रीय सचिव पूजा शकुन पांडे ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के मौके पर उनका पुतला बनाकर उस पर गोली चलाई। दरअसल हिंदू महासभा के लोग महात्मा गांधी की इस पुण्यतिथि को शौर्य दिवस के रूप में मनाते हैं। इस मौके पर संगठन के कार्यकर्ताओं ने महात्मा गांधी की मूर्ति बनाई और उस दृश्य को प्रतीकात्मक रूप से दर्शाया जिसमें नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी को गोली मारी थी। नोटबंदी के कारण बेरोजगारी ने 45 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया, लेकिन गप्पू जी कह रहे हैं कि नोटबंदी से मकान सस्ते हुए हैं। कन्हैया। बिजनेस स्टैंडर्ड ने भारतीय राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय की पीएलएफएस की एक रिपोर्ट का खुलासा किया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक साल 2017-18 में बेरोजगारी दर पिछले 45 साल में सबसे ज्यादा थी, यानी उन्नीस सौ बहत्तर के बाद देश में बेरोजगारी की दर सबसे ज्यादा है। राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग ने इस रिपोर्ट को दिसंबर में ही मंजूरी दे दी थी, लेकिन सरकार ने रिपोर्ट को जारी नहीं किया। बड़ा खुलासा, Modi राज में बेरोजगारी ने 45 साल का रिकॉर्ड तोड़ा, क्या इसीलिए आंकड़े छुपा रही थी सरकार? पिछले दिनों खबर आई कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के दो सदस्यों ने सरकार के रवैये से निराश होकर इस्तीफा दे दिया। इनका कार्यकाल 2020 में खत्म होने वाला था, लेकिन कार्यकारी अध्यक्ष पीसी मोहनन और सदस्य जेवी मीनाक्षी ने Modi सरकार पर यह आरोप लगाते हुए इस्तीफा दे दिया कि वो बेरोजगार और जीडीपी के आंकड़े छिपा रही हैं। मैं पीएम Modi की तरह जातिवाद की राजनीति नहीं करता, मेरे लिए हिंदू मुस्लिम सब एक हैं, BJP विधायक। प्रधानमंत्री NarendraModi पर विपक्षी तो जातिवाद की राजनीति करने का आरोप लगाते ही आ रहे हैं। अब उनकी पार्टी के नेताओं ने भी यह मान लिया है कि यह जातिवाद की राजनीति करते हैं। अलीगढ़ के इगलास से BJP के विधायक राजवीर सिंह दिलेर का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें वह एक जनसभा के दौरान यह कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वह प्रधानमंत्री NarendraModi की तरह जाति की राजनीति नहीं करते हैं। BJP विधायक का यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर शेयर भी किया जा रहा है।
Modi की परीक्षा पर चर्चा पर बोले कांग्रेस नेता, फर्जी डिग्री वाले बच्चों को सिखा रहे परीक्षा कैसे दें। प्रधानमंत्री NarendraModi ने मंगलवार को परीक्षा पर चर्चा 2.0 कार्यक्रम में देश भर से 2000 स्टूडेंट्स, टीचर्स और पेरेंट्स से संवाद करते हुए उन्हें परीक्षा से जुड़ी समस्याओं से निपटने के उपाय बताए। पीएम के इस कार्यक्रम पर कांग्रेस ने सवाल खड़े किए हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता आनंद शर्मा ने तंज कसते हुए कहा, पीएम Modi की खुद की शैक्षणिक डिग्री वैधानिकता के सवालों के घेरे में है और वो स्टूडेंट्स को पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। यह बात आनंद शर्मा ने बुधवार को दिल्ली में हुए Indian यूथ कांग्रेस की युवा क्रांति यात्रा के समापन के मौके पर कही। राजस्थान रामगढ़ उपचुनाव में कांग्रेस ने BJP को 12,228 वोटों से हराया। क्या 2019 में Modi जीत जाने वाले हैं? राजस्थान की रामगढ़ सीट पर कांग्रेस को भारी जीत मिली है। यहाँ हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की साफिया जुबैर ने 12,000 से ज्यादा वोटों से जीत हासिल की है। साफिया को 12,228 वोट ज्यादा मिले। साफिया को 83,311 वोट मिले। उन्होंने BJP उम्मीदवार सुखवंत सिंह को करारी शिकस्त दी। हिंदू महासभा ने महात्मा गांधी के पुतले पर चलाई गोली। क्या पीएम Modi इन आतंकियों पर कोई कार्रवाई करेंगे? चरमपंथी संगठन हिंदू महासभा की एक और शर्मनाक हरकत सामने आई है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में हिंदू महासभा के राष्ट्रीय सचिव पूजा शकुन पांडे ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के मौके पर उनका पुतला बनाकर इस पर गोली चलाई। दरअसल हिंदू महासभा के लोग महात्मा गांधी की इस पुण्यतिथि को शौर्य दिवस के रूप में मनाते हैं। इस मौके पर संगठन के कार्यकर्ताओं ने महात्मा गांधी की मूर्ति बनाई और उस दृश्य को प्रतीकात्मक रूप से दर्शाया जिसमें नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी को गोली मारी थी। पूजा पांडे ने इस दौरान महात्मा गांधी की मूर्ति पर गोडसे स्टाइल में एक के बाद एक तीन गोलियां दागी।
45 सालों में देश ने नहीं देखी ऐसी बेरोजगारी। राहुल बोले, ये राष्ट्रीय आपदा है, Modi जी को वापस भेजने का वक्त आ चुका है। Modi सरकार में बेरोजगारी अपने चरम पर है। बेरोजगारी का आलम यह है कि पिछले 45 सालों में देश ने ऐसी भीषण बेरोजगारी नहीं देखी। बेरोजगारी पर आए एक रिपोर्ट के बाद कांग्रेस प्रेसिडेंट ने ट्विटर पीएम Modi पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने ट्वीट कर लिखा, 5 साल पहले Modi जी ने हर साल 2 करोड़ रोजगार देने का वादा किया था, लेकिन अब बेरोजगारी पर जो आंकड़े आए हैं वो राष्ट्रीय आपदा की तरह हैं। देश में बेरोजगारी ने 45 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अकेले साल 2017-18 में 6 करोड़ 50 लाख लोग बेरोजगार हुए हैं। BJP ने कोर्ट से कहा, किनारे बनाएँगे मंदिर। हार्दिक ने पूछा तो फिर बाबरी मस्जिद क्यों तोड़ी? मंदिर वही बनाएँगे, मंदिर वही बनाएँगे। बीते 30 सालों से इस नारे ने सबको दो चार कर रखा है। Modi सरकार ने कोर्ट में अर्जी देकर कहा है कि मंदिर वही नहीं बल्कि थोड़ा किनारे बनाएँगे, चौंकिए मत। दरअसल Modi सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी देकर कहा है कि मंदिर के विवादित हिस्से को छोड़कर बाकी का हिस्सा मंदिर ट्रस्ट को दिया जाए ताकि मंदिर राम मंदिर का निर्माण शुरू हो सके। दरअसल मंदिर के आसपास की 67 एकड़ जमीन सरकारी है। मंदिर मस्जिद विवाद केवल 0.313 एकड़ में है। साल 2010 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 2.7 एकड़ जमीन पर फैसला सुनाया था।
किसानों के पूरे परिवार को रोज सत्रह रुपए देने वाली सरकार शर्म करे, पानी की बोतल भी बीस रुपए में आती है। मोदी सरकार ने किसानों को राहत देने की कोशिश तो की, मगर शर्तें लागू के साथ। सरकार ने देश के कमजोर और छोटे किसानों को हर साल छह हजार रुपए देने का ऐलान किया है। इस रोजाना इस योजना का फायदा उन्हें मिलेगा जिनके पास दो हेक्टेयर जमीन है। यह मदद दो दो हजार रुपए की तीन किस्तों में दी जाएगी। मोदी सरकार की इन शर्तों पर आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने सोशल मीडिया पर लिखा, एक बोतल साफ पानी की कीमत बीस रुपए, महीने का खर्च छह सौ रुपए। मोदी जी किसान परिवार को प्रतिमाह दे रहे हैं पंद्रह सौ रुपए। प्रधानमंत्री पानी पिलाओ परिवार जिलाओ योजना, बजाओ ताली मनाओ दिवाली। गांधी के पुतले पर गोली चलाने वाली भगवाधारी साध्वी है BJP की करीबी। शिवराज सिंह चौहान और उमा भारती के साथ फोटो वायरल। महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के दिन 30 जनवरी को बापू की प्रतिमा पर गोली चलाने वाली हिंदू महासभा की नेता पूजा शकुन पांडे के तार BJP के बड़े नेताओं के साथ जुड़े हैं। उसकी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें पूजा BJP के दिग्गज नेताओं मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री उमा भारती के साथ नजर आ रही हैं। उमा भारती भी मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री रह चुकी है। फिलहाल वो मोदी सरकार में मंत्री है। नोटबंदी के कारण बेरोजगारी ने 45 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया, लेकिन गप्पू जी कह रहे हैं कि नोटबंदी से मकान सस्ते हुए हैं। कन्हैया। बिजनेस स्टैंडर्ड्स ने राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय की पीएलएफएस की एक रिपोर्ट का खुलासा किया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक साल 2017-18 में बेरोजगारी दर पिछले 45 साल में सबसे ज्यादा थी, यानी 1972 के बाद देश में बेरोजगारी की दर सबसे ज्यादा है। राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग ने इस रिपोर्ट को दिसंबर में ही मंजूरी दे दी थी, लेकिन सरकार ने रिपोर्ट को जारी नहीं किया। सोमवार 28 जनवरी को सांख्यिकी आयोग के दो सदस्यों ने भी इस्तीफा देते हुए सरकार पर यही आरोप लगाया था। इनका कार्यकाल 2020 में खत्म होने वाला था। बजट 2019, किसानों को रोज तीन दशमलव तीन रुपए देकर उनका मजाक उड़ा रही है सरकार। इतने में तो एक कप चाय भी नहीं मिलती। मोदी सरकार ने लोक लुभावन बजट पेश कर दिया है, जिसे चुनावी बजट कहा जाए तो गलत नहीं होगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि गोयल ने बजट भाषण में ऐलान किया कि देश के किसानों को हर साल छह हजार रुपए की मदद करने का फैसला लिया गया है, जिस पर अब सवाल उठने लगे हैं कि किसानों के लिए इतने पैसे काफी होंगे। दरअसल राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार बनते ही किसानों की कर्ज माफी के ऐलान के बाद मोदी सरकार पर काफी दबाव था, जिससे कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे कि किसानों की आय दोगुनी कर देंगे, मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बजट 2019, मनरेगा का बजट बढ़ा नहीं, एक हजार चौरासी करोड़ घटा है। झूठ क्यों बोल रही है मोदी सरकार और गोदी मीडिया? मनरेगा के आवंटन में 9% का इजाफा, साठ हजार करोड़ रुपए का मिला आवंटन। मनरेगा का बजट बढ़ा, साठ हजार करोड़ रुपए का मिला आवंटन। वर्ष 2019 का बजट आ चुका है और मनरेगा योजना को लेकर इस तरह की हेडलाइन मीडिया में देखी जा रही है, लेकिन क्या ये सच है या चालाकी से फैलाया जा रहा झूठ? मनरेगा का बजट बढ़ाकर साठ हजार करोड़ रुपए कर दिया गया। ये बात बजट भाषण के दौरान संसद में वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने बोली और मीडिया उसे वैसे ही दिखाने लगी, जबकि मनरेगा का बजट बढ़ा नहीं बल्कि घटा है।
बजट में मनरेगा के लिए साठ हजार करोड़, क्या कांग्रेस की इस योजना को कामयाब मानती है मोदी सरकार? वित्त मंत्री अरुण जेटली के बीमार होने की वजह से रेल मंत्री पीयूष गोयल आज संसद में अंतरिम बजट पेश कर रहे हैं। ये सरकार के आखिरी बजट है। इस बजट में रेल मंत्री ने मनरेगा के लिए साठ हजार करोड़ रुपए की घोषणा की। ये वही मनरेगा स्कीम है जिसकी आलोचना NarendraModi से लेकर BJP के दिग्गज नेताओं ने हमेशा की है। सवाल ये उठता है कि अगर मनरेगा योजना इतनी बेकार थी तो बजाय बंद करने के आपकी सरकार इसे चला क्यों रही थी? और तो और अब अपने अंतिम बजट में मनरेगा के लिए साठ हजार करोड़ की भारी भरकम रकम की घोषणा करने से तो यही लगता है कि मोदी सरकार भी मनरेगा को कांग्रेस की कामयाब योजना मानती है। बजट सरकार पर भड़के शशि थरूर, बोले पाँच सौ रुपए महीने में कैसे इज्जत और सम्मान से जिएगा देश का किसान। मोदी सरकार ने अपने वर्तमान सरकार का अंतिम बजट पेश किया है। इसमें मिडिल क्लास को टैक्स से राहत तो दी गई है, लेकिन किसानों को दी जाने वाली आय सहायता राशि को घटा दी गई है। कांग्रेस नेता और सांसद शशि थरूर ने सरकार के बजट को ठंडी कवायद करार दिया है। साथ ही किसानों को मिलने वाली सहायता राशि घटाने की भी आलोचना की है। शशि थरूर ने कहा, सरकार की पूरी कवायद ठंडी रही। इसमें सिर्फ एक अच्छी चीज देखने को मिली, वो है मध्यम वर्ग को टैक्स से मिलने वाली छूट। किसानों को मिलने वाली आय सहायता राशि को छह हजार रखा गया है, जो पाँच सौ रुपये मासिक पड़ता है। क्या वो इससे इज्जत और गरिमा के साथ जी सकेंगे? बड़ा खुलासा, मोदी राज में बेरोजगारी ने पैंतालीस साल का रिकॉर्ड तोड़ा, क्या इसीलिए आंकड़े छुपा रही थी सरकार? पिछले दिनों खबर आई थी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के दो सदस्यों ने सरकार के रवैये से निराश होकर इस्तीफा दे दिया। इनका कार्यकाल 2020 में खत्म होने वाला था, लेकिन कार्यकारी अध्यक्ष पीसी मोहनन और सदस्य जेवी मीनाक्षी ने मोदी सरकार पर यह आरोप लगाते हुए इस्तीफा दे दिया कि वो रोजगार और जीडीपी के आंकड़े छिपा रही है। बेरोजगारी ने तोड़े सारे रिकॉर्ड, पत्रकार बोली, जो 45 साल में न हुआ वो साढ़े चार साल में हो गया। वाह मोदी जी वाह। NarendraModi हर साल दो करोड़ रोजगार देने का वादा कर सत्ता में आए थे। कार्यकाल खत्म होने वाला है, लगभग साढ़े चार साल हो चुके हैं, अब तक दस करोड़ रोजगार मिल जाना चाहिए। लेकिन खबर आ रही है कि साल 2017-18 में बेरोजगारी दर पिछले 45 साल में सबसे ज्यादा थी। News 24 की पत्रकार साक्षी जोशी ने बेरोजगारी के इन आंकड़ों को ट्विटर पर शेयर करते हुए लिखा है, 45 साल में जो ना हुआ वो ढाई साल, वो साढ़े चार साल में हो गया। वाह मोदी जी वाह। मोदी के बयान पर भड़की पत्रकार बोली, अब तक न निर्भया न आसिफा के बलात्कारियों को मिली फांसी, फिर क्यों झूठ बोल रहे हैं पीएम? बलात्कारियों को तीन दिन में फांसी मिलती है वाले बयान पर पत्रकार और लेखक मृणाल पांडे ने पीएम मोदी को कटघरे में खड़ा किया है। पत्रकार मृणाल पांडे ने ट्वीट कर कहा, क्या महामहिम भारत की बात कर रहे हैं, जहां निर्भया से लेकर कठुआ की बच्ची तक किसी मामले में भी एक भी बलात्कारी को फांसी नहीं मिली। उल्टे केस दर्ज न होने पर कुछ पीड़िताओं ने आत्मदाह कर लिया। अरे ऊपर वाले से कुछ तो डरिए।
Modi ji, उन्नाव की बेटी का बलात्कार करने वाला BJP विधायक जिंदा है और मजे में भी फिर झूठ क्यों बोल रहे हैं? गुजरात के सूरत में एक विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए पीएम Modi ने झूठ बोला। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश में पहले भी रेप होते थे, यह दुखद है कि अब भी बलात्कार की घटनाएं होती है, लेकिन अब बलात्कार के दोषियों को तीन दिन, सात दिन, ग्यारह दिन से लेकर एक महीने के अंदर ही फांसी पर लटका दिया जाता है। बेटियों को इंसाफ दिलाने के लिए लगातार कदम उठाए जा रहे हैं और इसके सार्थक नतीजे भी मिल रहे हैं। Modi ने कहा, अब तक बलात्कारियों को तीन दिन में हो जाती है फांसी। एससी की वकील बोली, झूठ बोल रहा है हमारा पीएम। गुजरात के सूरत में एक विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए पीएम Modi ने झूठ बोला। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश में पहले भी रेप होते थे, यह दुखद है कि अब भी बलात्कार की घटनाएं होती है, लेकिन अब बलात्कार के दोषियों को तीन दिन, सात दिन, ग्यारह दिन से पहले लेकर एक दिन के एक महीने के अंदर ही फांसी पर लटका दिया जाता है। बेटियों को इंसाफ दिलाने के लिए लगातार कदम उठाए जा रहे हैं और इसके सार्थक नतीजे भी मिल रहे हैं। Modi ji के तीन दिन से लेकर एक महीने के अंदर रेप के दोषियों को फांसी पर लटका देने की बात पर टिप्पणी करते हुए सुप्रीम कोर्ट की वरिष्ठ वकील करुणा नंदी ने ट्विटर पर लिखा। Modi राज में बेरोजगारी ने तोड़े सारे रिकॉर्ड। अखिलेश बोले, ये बेरोजगार युवा ही BJP को अगले चुनाव में बेरोजगार करेंगे। 45 सालों बाद आई भीषण बेरोजगारी पर तमाम नेताओं, पत्रकारों, बुद्धिजीवियों ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने hashtag how's the job tag करते हुए ट्विटर पर लिखा, देश को रोजगार के झूठे आंकड़े देने वाली भाजपा सरकार की सच्चाई आज खुल गई है, जबकि पता चला है कि पिछले 45 सालों में सबसे अधिक बेरोजगारी 2017-18 में रही है। अब ये बेरोजगार युवा ही भाजपा को अगले चुनाव में बेरोजगार करेंगे। Hashtag how the jobs.
Amit Shah ने आप सरकार पर किया हमला। श्री अमित शाह ने दिल्ली सरकार की तुलना Modi सरकार से कर दिल्ली वालों का काम आसान कर दिया है। दिल्ली के लोगों से पूछे कि उनके सात सांसदों ने दिल्ली के लिए क्या काम किया। बता दें कि भाजपा ने दिल्ली के लोगों के लिए मेट्रो का किराया बढ़ाने में योगदान दिया। उन्होंने दिल्ली में सीलिंग को रोकने के लिए कुछ नहीं किया। वे सीलिंग को तुरंत रोकने के लिए अध्यादेश ला सकते थे, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। दिल्ली के लिए उनकी केंद्रीय सरकार का योगदान उनके एलजी के माध्यम से दिल्ली में सभी जन कल्याणकारी योजनाओं को रोकना था। आम आदमी पार्टी के कार्यालय में स्वर्गीय मीरा सान्याल जी को दी गई श्रद्धांजलि। पार्टी ऑफिस में स्वर्गीय मीरा सान्याल जी को श्रद्धांजलि देने के लिए प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। प्रार्थना सभा में बोलते हुए दिल्ली प्रदेश के संयोजक गोपाल राय ने कहा, मीरा जी का हमें छोड़कर जाना देश के लिए बड़ी क्षति है। गोपाल राय जी ने कहा, मीरा जी केवल आम आदमी पार्टी की नेता ही नहीं थी, बल्कि देश के लिए सोचने वाली सशक्त महिला थी। उनका योगदान केवल आम आदमी पार्टी के लिए अर्थव्यवस्था की नीति बनाने में नहीं, बल्कि देश के लिए समय समय पर देश के लिए सही आर्थिक नीति बनाने में रहा है। जिस मुकाम पर मीरा सान्याल जी पहुंची थी, वहां देश के बहुत कम लोग पहुंच पाए।
आम आदमी पार्टी ने चार और संगठनों के पदाधिकारियों की घोषणा की। प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए दिल्ली प्रदेश संयोजक एवं कैबिनेट मंत्री गोपाल राय ने कहा कि जैसा कि आप सबको पता है, चुनाव के मद्देनजर आम आदमी पार्टी ने अपने फ्रंटल संगठनों में बहुत से फेरबदल किए हैं। पार्टी अब तक 18 प्रकोष्ठों की घोषणा कर चुकी है। उसी श्रृंखला में आज चार और नए प्रकोष्ठों की घोषणा की जा रही है, जो इस प्रकार से है। Gramin Morcha, OBC wing, R W A wing, ISM doctors wing. ये सभी प्रकोष्ठ भी बाकी अन्य प्रकोष्ठों की भांति अपने अपने क्षेत्र में संगठन निर्माण का कार्य करेंगे। कर्मचारियों की बदौलत हुई है दिल्ली में तरक्की, केजरीवाल। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के स्कूलों व अस्पतालों के कायाकल्प का श्रेय अध्यापकों, चिकित्सकों व कर्मचारियों को देते हुए कहा कि दिल्ली में जो लोग कांग्रेस की सरकार में काम करते थे वही आज कर रहे हैं, लेकिन पहले की सरकारों ने कर्मचारियों के हित में फैसले लेने की बजाय उन्हें परेशान करने का काम किया है। दिल्ली के स्कूलों व अस्पतालों की चर्चा आज पूरे देश में हो रही है, जिसका पूरा वहां के कर्मचारियों, अध्यापकों व चिकित्सकों को जाता है। सरकार ने केवल उनकी जायज मांगों को पूरा करते हुए उन्हें बेहतर सुविधाएं प्रदान करने का काम किया है। कांग्रेस के कई बड़े नेता सैकड़ों कार्यकर्ता सहित आम आदमी पार्टी में शामिल। दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार के कामकाज से प्रभावित होकर दूसरे दल के नेता भी माननीय अरविंद केजरीवाल को मजबूत करने के लिए साथ आ रहे हैं। जनता को समर्पित केजरीवाल सरकार का लक्ष्य सबको साथ लेकर चलने की आम आदमी पार्टी की इस नीति का असर विरोधी पार्टी के नेताओं पर खूब हो रहा है। इस कड़ी में सोमवार को दिल्ली सरकार में कैबिनेट मंत्री गोपाल राय और आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता और उत्तर पूर्वी दिल्ली लोकसभा प्रभारी दिलीप पांडे की मौजूदगी में कांग्रेस सहित दूसरे दलों के कई बड़े नेता सहित सैकड़ों कार्यकर्ता आम आदमी पार्टी में शामिल हुए। कांग्रेस दिल्ली में किसी को भी खड़ा कर ले, आम आदमी पार्टी के लिए कोई चुनौती नहीं है। एक बयान जारी करते हुए आप राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने कहा कि आज दिल्ली में शीला दीक्षित के प्रदेश अध्यक्ष बनने की खुशी में कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया और सम्मान समारोह में सिख दंगों के आरोपी जगदीश टाइटलर पहली पंक्ति में खड़े नजर आए। एक बार फिर कांग्रेस का सिख विरोधी चेहरा देश की जनता के सामने बेनकाब हो गया है। कांग्रेस सरकार पर निशाना साधते हुए संजय सिंह ने कहा कि केवल दिल्ली में ही नहीं बल्कि पंजाब के मुख्यमंत्री जो कि खुद भी सिख समुदाय से संबंध रखते हैं, अपनी पुरानी दोस्ती के चलते जगदीश टाइटलर को क्लीन चिट देते हैं। हरिजन सेवक संघ ढक्का में सर्वोदय कन्या विद्यालय ढाका की छात्राओं के चलते हुए कार्यक्रम में केडी कैंपस के छात्रों द्वारा गुंडागर्दी, गाली देना, पत्थर फेंकने, छात्राओं को छेड़ने, छात्राओं की सुरक्षा खतरे में डालने और अश्लील हरकतें करने की प्राथमिकी में संबंध में 25 दिसंबर 2018 को हरिजन सेवक संघ ढक्का में सर्वोदय कन्या उच्च विद्यालय ढाका के छात्रों का लर्निंग मेला चल रहा था। इस विश, इसमें विशेष आमंत्रित के तौर पर विधायक तिरमालपुर पंकज पुष्कर और अनेक गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे। इस कार्यक्रम में अपनी समाप्ति के ठीक पहले दोपहर एक बजे एक सर्कल बनाकर छात्राएं अपने सुझाव रख रही थी।
डोर टू डोर कैंपेन के तहत पचहत्तर हजार लोगों से आम आदमी पार्टी ने किया संपर्क, भरवाया सर्वेक्षण form. Door to door campaign के तहत पचहत्तर हजार लोगों से आम आदमी पार्टी ने किया संपर्क, भरवाया सर्वेक्षण फॉर्म। जैसा कि ज्ञात है, ग्यारह दिसंबर को मुख्यमंत्री आवास पर हुई विधायकों एवं पदाधिकारियों की बैठक के बाद दिल्ली के संयोजक एवं कैबिनेट मंत्री गोपाल राय ने बताया था कि चौदह तारीख से आम आदमी पार्टी दिल्ली में डोर टू डोर कैंपेन की शुरुआत कर रही है। इसके तहत दिल्ली के कोने कोने में जाकर जनता से संपर्क किया जाएगा। जनता को भाजपा और कांग्रेस के सच से अवगत कराया जाएगा। दिल्ली में आम आदमी पार्टी द्वारा किए गए कार्यों को जनता तक पहुंचाया जाएगा और जाने आने चुनाव के मद्देनजर जनता की राय ली जाएगी। दिल्ली के श्रमिकों की दशा सुधरने के लिए हर क्षेत्र में किया श्रमिक संगठनों का निर्माण। संगठनों के पुनर्गठन की श्रृंखला में आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के श्रमिकों की दशा सुधारने के लिए हर क्षेत्र में किया श्रमिक संगठनों का निर्माण। नई दिल्ली, इकतीस जनवरी गुरुवार संगठनों के पुनर्निर्माण की श्रृंखला में आम आदमी पार्टी ने अलग अलग विभाग में श्रमिक संगठनों का निर्माण किया है। संगठन के नए पदाधिकारियों के नाम की घोषणा की। दिल्ली प्रदेश संयोजक गोपाल राय ने कहा कि जैसा कि ज्ञात है कि आम आदमी पार्टी दिल्ली में अपने सभी संगठनों में फेरबदल का काम कर रही है। उसी कड़ी में आज दिल्ली श्रमिक विकास संगठन से जुड़े अलग अलग विभागों में संगठनों का निर्माण किया। दिल्ली में कांग्रेस की हालत खराब, नहीं मिल रहे हैं वार्ड अध्यक्ष। पार्टी कार्यालय में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए आम आदमी पार्टी के विधायक अखिलेश पति त्रिपाठी ने कहा कि दिल्ली में कांग्रेस की स्थिति दिल्ली में और खराब होती जा रही है। हालात ये है कि दिल्ली में वार्ड अध्यक्ष तक नहीं मिल रहे हैं। कांग्रेस की दिल्ली प्रदेश इकाई ने आम आदमी पार्टी के मॉडल टाउन विधानसभा के वार्ड सतहत्तर के अध्यक्ष विपिन खन्ना को अपना वार्ड अध्यक्ष बताया। ज्ञात हो कि कांग्रेस नेता पीसी चाको ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने कांग्रेस के दिल्ली प्रदेश स्तर के पदाधिकारियों की एक लिस्ट जारी की थी, जिसमें विपिन खन्ना जी को जीटीबी नगर से वार्ड अध्यक्ष दिखाया गया है। भाजपा ने दिल्ली के कुल आठ लाख बनिया वोटरों में से चार लाख के नाम क्यों कटवाए केजरीवाल? अपने एक ट्वीट की वजह से भाजपा नेता विजय गोयल शनिवार को बुरे फंसे। उनके ट्वीट पर आम आदमी पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने जब उनसे सवाल पूछना शुरू किया तो उनकी बोलती बंद हो गई और वह भाग खड़े हुए। विजय गोयल ने शनिवार को एक ट्वीट में लिखा कि आम आदमी पार्टी द्वारा लगाया गया यह इल्जाम बिल्कुल बेबुनियाद है कि भाजपा चुन चुनकर दिल्ली के मतदाता सूची से बनिया समाज का नाम कटवा रही है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार के तिहत्तर कैबिनेट मंत्रियों में से दो मंत्री बनिया समाज से हैं। इसके बाद आम आदमी पार्टी के नेताओं, कार्यकर्ताओं और अन्य लोगों ने उनसे सवाल पूछने शुरू कर दिए, लेकिन विजय गोयल ने इन सवालों पर चुप्पी साध ली।
भाजपा ने बाधा डाली, फिर भी केजरीवाल सरकार ने मेट्रो फ़ेज़ चार की सौगात। आपके दक्षिणी दिल्ली लोकसभा प्रभारी राघव चड्डा ने मेट्रो फ़ेज़ चार की मंजूरी को दिल्ली के लिए बड़ा तोहफा बताया है। श्री चड्डा ने कहा है कि इस प्रोजेक्ट में केंद्र सरकार और भाजपा की तमाम बाधा के बावजूद केजरीवाल सरकार ने इसका रास्ता निकालने में सफलता हासिल की है। श्री चड्डा ने इसके लिए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तथा दिल्ली वासियों को बधाई दी है। श्री चड्डा ने कहा कि मनोज तिवारी को पूरा यकीन था कि उनकी बाधा के कारण यह प्रोजेक्ट लटका रहे। भोपाल में ईवीएम स्ट्रांग रूम के सीसीटीवी ढाई घंटे बंद रहे। आपने जताया बड़ी साजिश का अंदेशा। आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष आलोक अग्रवाल ने भोपाल ज़िले स्थित ईवीएम स्ट्रांग रूम के सीसीटीवी के बंद होने की घटना को बड़ी साजिश करार देते हुए तत्काल कलेक्टर सुदाम पी खाड़े को पद से हटाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि अपनी आसन्न हार से घबराई भाजपा अनैतिक तरीकों को तरीकों को अपनाकर लोकतंत्र की हत्या कर रही है। उन्होंने चुनाव आयोग से इसकी शिकायत करते हुए कलेक्टर सुदाम पी खाड़े को हटाकर उच्च स्तरीय जाँच की मांग की है। लाजपत नगर मयूर विहार मेट्रो सेक्शन का उद्घाटन। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और केंद्रीय शहरी विकास मंत्री हरदीप पुरी ने सोमवार को मेट्रो भवन में लाजपत नगर मयूर विहार मेट्रो सेक्शन का उद्घाटन किया। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने इस मौके पर सभी इंजीनियर्स को सलाम करते हुए कहा कि जिस दिल्ली में सत्तर फ़ीसदी कच्ची कॉलोनियाँ और झुग्गी झोपड़ियाँ हैं, वहाँ दिल्ली मेट्रो ने क्वालिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट देने का चैलेंज स्वीकारा। आज इन्हीं इलाकों में कहीं नीचे से और कहीं ऊपर से मेट्रो चल रही है। उप मुख्यमंत्री ने कहा, सिविल इंजीनियरिंग का वह कारनामा है जिसको देखकर सिविल इंजीनियर्स को सलाम करने का मन करता है। लोकसभा चुनाव की तैयारी के मद्देनजर अपना बूथ कार्यक्रम में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं बता सके अपने सातों सांसदों का एक भी काम। एक प्रेस वार्ता में पत्रकारों से बातचीत करते हुए दिल्ली के प्रदेश संयोजक गोपाल राय ने कहा कि कल भाजपा ने दिल्ली में अपना बूथ कार्यक्रम का आयोजन किया था। कार्यक्रम में आने वाले लोकसभा चुनाव के मद्देनजर संगठन के लोगों का मार्गदर्शन किया जाना था, लेकिन ये बड़ा ही हास्यास्पद रहा कि पूरे कार्यक्रम के दौरान सभा को संबोधित करते हुए भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने लोकसभा चुनाव की रणनीतियों पर बात करने के बजाय केवल आम आदमी पार्टी की आलोचना करते रहे। दिल्ली के आम आदमी पार्टी को समर्पित दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार के विकास कार्य लगातार हो रही है। इसी कड़ी में मंगलवार को दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन की उपस्थिति में करावल नगर विधानसभा खजूरी चौक पर क्षेत्र के विकास संबंधी कई मुद्दों पर चर्चा हुई। जिन विकास कार्यों पर चर्चा हुई उनमें खजूरी अंडरपास का निर्माण, श्री राम कॉलोनी के पास फुटवेयर ओवरब्रिज, श्री राम कॉलोनी के नाले का नाले का चौड़ीकरण व सफ़ाई, खजूरी डिस्पेंसरी में ब्लड प्रेशर चेक करने की ऑटोमेटिक मशीन और एक अतिरिक्त डॉक्टर की नियुक्ति, खजूरी डिस्पेंसरी को पॉलिटेक्निक में कन्वर्ट करने का प्रस्ताव, खजूरी से दिल्ली पुलिस तक service road, Khajuri community centre के निर्माण का प्रस्ताव, गोंडा में दो पॉलिटेक्निक का निर्माण शुरू होने की कगार पर।
लाजपत नगर मयूर विहार मेट्रो सेक्शन का उद्घाटन। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और केंद्रीय शहरी विकास मंत्री हरदीप पुरी ने सोमवार को मेट्रो भवन में लाजपत नगर मयूर विहार मेट्रो सेक्शन का उद्घाटन किया। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने इस मौके पर सभी इंजीनियर्स को सलाम करते हुए कहा कि जिस दिल्ली में सत्तर फ़ीसदी कच्ची कॉलोनियाँ और झुग्गी झोपड़ियाँ हैं, वहाँ दिल्ली मेट्रो ने क्वालिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट देने का चैलेंज स्वीकारा। आज इन्हीं इलाकों में कहीं नीचे से और कहीं ऊपर से मेट्रो चल रही है। उप मुख्यमंत्री ने कहा, सिविल इंजीनियरिंग का वह कारनामा है जिसको देखकर सिविल इंजीनियर्स को सलाम करने का मन करता। हम यह जानना चाहते हैं कि आखिर क्या वजह है कि भाजपा ईवीएम के बिना चुनाव नहीं करवाना चाहती। वीडियो के माध्यम से एक जारी बयान करते हुए आम आदमी पार्टी के मुख्य प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज ने कहा कि केवल भाजपा को छोड़कर आज देश की लगभग सभी पार्टियों का मानना है कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ी होती है और देश में होने वाले सभी चुनाव या तो ईवीएम के बिना हो या फिर ईवीएम मशीन के साथ वीवीपीएटी मशीन का भी उपयोग किया जाना चाहिए ताकि चुनाव की निष्पक्षता बनी रहे। बाद में वीवीपीएटी की स्लिप का 20 से 25 प्रतिशत हिस्से की भी गिनती होनी चाहिए।
नागरिक संशोधन बिल पर बुरी फंसी Modi सरकार, पूर्वोत्तर में एनडीए के तीन सीएम ने किया BJP का विरोध। Modi सरकार आज यानी मंगलवार को राज्यसभा में सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल पेश करने वाली थी, लेकिन विपक्ष और पूर्वोत्तर के नेताओं के विरोध की वजह से विधेयक पेश नहीं हो पाया। एनडीए के सहयोगी दल और पूर्वोत्तर के BJP नेता भी इस विधेयक का विरोध कर रहे हैं। मेघालय में नेशनल पीपल्स पार्टी एनडीए का हिस्सा है, लेकिन अब नेशनल पीपल्स पार्टी के अध्यक्ष एवं मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड ने के संगमा साफ़ कहा है कि अगर यह विधेयक राज्यसभा में पारित होता है तो उनकी पार्टी केंद्र में सत्तारूढ़ एनडीए से अलग हो जाएगी। बंगाल में रोके जाने पर हल्ला मचाने वाले योगी अब अखिलेश को रोक रहे हैं। क्या ये लोकतंत्र की हत्या नहीं है? मंगलवार की सुबह उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जाने के लिए लखनऊ के अमौसी एयरपोर्ट पहुँचे, लेकिन अखिलेश यादव को फ़्लाइट में चढ़ने से रोक दिया गया। अखिलेश यादव ने खुद इसकी जानकारी देते हुए कई ट्वीट किए हैं। सपा अध्यक्ष ने लिखा है, एक छात्र नेता के शपथ ग्रहण कार्यक्रम से सरकार इतनी डर रही है कि मुझे लखनऊ हवाई अड्डे पर रोका जा रहा है। अखिलेश यादव अपने दूसरे ट्वीट में लिखते हैं, बिना किसी लिखित आदेश के मुझे एयरपोर्ट पर रोका गया। पूछने पर भी स्थिति साफ़ करने में अधिकारी विफल है। छात्र संघ कार्यक्रम में जाने से रोकना एकमात्र मकसद युवाओं के बीच समाजवादी विचारों और आवाज़ को दबाना है। ममता ने जो कहकर योगी को रोका, वही कहकर योगी ने अखिलेश को रोका। फिर लोकतंत्र की दुहाई क्यों? कुमार विश्वास। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एवं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव मंगलवार की सुबह इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जाने के लिए लखनऊ के अमौसी एयरपोर्ट पहुँचे, जहाँ उन्हें फ़्लाइट पर चढ़ने से रोक दिया गया। अखिलेश यादव को इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्र संघ एनुअल फ़ंक्शन में बतौर मुख्य अतिथि बुलाया गया था, लेकिन आरएसएस का छात्र संगठन एबीवीपी लगातार इसका विरोध कर रहा था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का कहना है कि अखिलेश को रोकने का आग्रह खुद यूनिवर्सिटी ने किया था।
Modi के मंत्री ने वाहवाही लूटने के लिए फर्जी वीडियो किया शेयर। पत्रकार बोली, दुखद है कि एक पढ़ा लिखा मंत्री झूठ बोलता है। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने वाहवाही लूटने के लिए वंदे मातरम एक्सप्रेस का एक टेम्पर्ड वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में उन्होंने मेक इन India के तहत बनी इस ट्रेन की स्पीड को तेज करके दिखाया है। वीडियो शेयर किए जाने के बाद रेल मंत्री की सोशल मीडिया पर जमकर आलोचना हो रही है। दरअसल पीयूष गोयल ने 9 फरवरी को अपने ट्वीट में वंदे भारत एक्सप्रेस का एक वीडियो पोस्ट किया, जिसमें ट्रेन एकदम तेज गति से गुजरती दिख रही है। येदियुरप्पा के सुप्रीम कोर्ट को मैनेज करने वाले दावे पर केजरीवाल ने जताई चिंता, कहा आशा है सुप्रीम कोर्ट कार्रवाई करेगा। कर्नाटक के मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी ने शुक्रवार को BJP के वरिष्ठ नेता बी एस येदियुरप्पा का एक वीडियो क्लिप जारी किया है, जिसमें वह कथित तौर पर कर्नाटक सरकार गिराने के लिए दूसरे दलों के विधायकों को पैसों का ऑफर करते सुनाई दे रहे हैं। टेप में येदियुरप्पा बारह विधायकों को दस दस करोड़ रुपए की रिश्वत की पेशकश करते सुनाई दे रहे हैं। योगी की पुलिस की गुंडागर्दी, पहले अखिलेश को रोका फिर सपाइयों पर बरसाई लाठियां, धर्मेंद्र यादव भी घायल। उत्तर प्रदेश में योगी की पुलिस की गुंडागर्दी अब चौतरफा देखने को मिल रही है। विरोधी दलों के नेताओं को गुंडे बदमाशों की तरह पीटा जा रहा है। ऐसा लग रहा है योगी को सत्ता प्रदेश की कानून व्यवस्था ठीक करने के लिए नहीं, विरोधियों को ठिकाने लगाने के लिए मिली है। दरअसल आज अखिलेश यादव को इलाहाबाद विश्वविद्यालय कार्यक्रम में जाना था, लेकिन निजी विमान से उड़ान भरने से पहले ही उन्हें लखनऊ में रोक दिया गया है। योगी की पुलिस ने प्रदर्शन कर रही सपा नेत्री ऋचा सिंह और को बेरहमी से पीटा। प्रशांत बोले, योगी को जल्द भुगतना पड़ेगा। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव को लखनऊ में रोके जाने के विरोध में इलाहाबाद में प्रदर्शन कर रहे सपाइयों पर योगी की पुलिस ने लाठीचार्ज शुरू कर दिया है। पुलिस की कार्रवाई में सपा सांसद धर्मेंद्र यादव और पार्टी प्रवक्ता ऋचा सिंह को चोटें आई हैं। जानकारी के मुताबिक अखिलेश यादव को मंगलवार की सुबह लखनऊ के एयरपोर्ट पर रोके जाने के बाद इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्र छात्राओं ने योगी सरकार के खिलाफ प्रदर्शन शुरू कर दिया। रक्षा मंत्रालय के तीन अधिकारियों का दावा, Modi सरकार ने यूपीए से महंगे खरीदे हैं राफेल विमान। राफेल डील पर एक बार फिर अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने खुलासा किया है। अखबार ने दावा करते हुए कहा है कि राफेल डील यूपीए सरकार के वक्त की तय की गई कीमत और शर्तों पर खरी नहीं उतरती है। साथ ही इस बात का भी खुलासा किया है, इसे लेकर तीन अधिकारियों ने अपनी असहमति जताई थी, फिर भी ये डील हुई। दरअसल राफेल डील को लेकर आपत्ति करने वाले तीन अधिकारियों ने अपनी असहमति जताते हुए जून 2016 को डिसेंट नोट दिया था, जिसमें उनका कहना था कि एस्केलेशन के आधार पर फ्रांस सरकार ने विमानों की जो अंतिम कीमत तय की है वह पहले तय बेंचमार्क कीमत से पचपन दशमलव छह फीसदी ज्यादा है।
राफेल पर द हिंदू का एक और बड़ा खुलासा, तीन अधिकारियों के विरोध के बावजूद 55 प्रतिशत महँगी हुई डील। राफेल डील पर एक बार फिर अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने खुलासा किया है। अखबार ने दावा करते हुए कहा है कि राफेल डील यूपीए सरकार के वक्त की तय की गई कीमत और शर्तों पर खरी नहीं उतरती है। साथ ही इस बात का भी खुलासा किया है, इसे लेकर तीन अधिकारियों ने अपनी असहमति जताई थी, फिर भी ये डील हुई। दरअसल राफेल डील को लेकर आपत्ति करने वाले तीन अधिकारियों को अपनी असहमति जताते हुए एक जून 2016 को डिसेंट नोट दिया था। राफेल पर द हिंदू खुलासे पर खुलासे किए जा रहा है, लेकिन चौकीदार से कोई सवाल नहीं हो रहा है। मायावती। बसपा सुप्रीमो मायावती ने राफेल सौदे को लेकर एक बार फिर मोदी सरकार पर हमला किया है। सोमवार को मायावती ने एक के बाद एक ट्वीट करते हुए लिखा है, केंद्र सरकार ने राफेल लड़ाकू विमान सौदे में भ्रष्टाचार विरोधी प्रावधान को समाप्त कर दिया था। द हिंदू अंग्रेजी अखबार का राफेल में नया विस्तृत रहस्योद्घाटन, फिर भी नो प्रॉब्लम। BJP व आरएसएस वालों के लिए चौकीदार का महत्व है, उसकी ईमानदारी का नहीं। रिपब्लिक टीवी और अर्नब के खिलाफ एफआईआर का आदेश। बरखा बोली, इस शख्स ने पत्रकारों को कलंकित किया है। देश का मीडिया अपने आप में अदालत चला रहा है, जहां वो ये तय करता है कि किसे दोषी ठहराना है, किसे बरी करना है। ऐसा ही कुछ करने की कोशिश में समाचार चैनल रिपब्लिक टीवी ने, जिसके संपादक अर्नब गोस्वामी सुनंदा पुष्कर मर्डर केस में गोपनीय दस्तावेजों को प्रसारित किए जाने को लेकर दिल्ली की एक मेट्रोपॉलिटन कोर्ट ने उनके खिलाफ केस दर्ज करने के आदेश दिए हैं। दरअसल कांग्रेस नेता शशि थरूर ने कोर्ट में शिकायत की थी। थरूर ने अपने वकील विकास पाहवा के जरिए कोर्ट में इस बात की शिकायत की थी कि इस मामले की जांच के दौरान पुलिस ने सुनंदा पुष्कर की कई वस्तुओं को इकट्ठा किया था और शिकायतकर्ता के साथ उनके एक सहयोगी नारायण सिंह के बयान दर्ज किए थे। रिपोर्ट, 5500 करोड़ के कोयला घोटाले में अडानी को बचा रही है मोदी सरकार, सीबीआई ने नहीं की जांच। भ्रष्टाचार मुक्त भारत के नारे के साथ सत्ता में आई मोदी सरकार पर लगातार घोटाले और अपने करीबियों को फायदा पहुंचाने के आरोप लग रहे हैं। प्रधानमंत्री की शपथ लेने के बाद ही NarendraModi का नाम कई उद्योगपतियों के साथ जुड़ा और इन उद्योगपतियों को फायदा पहुंचाने के आरोप लगे। इस लिस्ट में सबसे चर्चित नामों में से एक है गौतम अडानी का। रेल मंत्री के फेक वीडियो पर बोले येचुरी, फेक न्यूज, फेक डिग्री और फेक पीएम, ये फेक इन India है। वैसे तो शहरों, चौराहों, इमारतों आदि के नाम कांग्रेस ने भी अपने शासनकाल में खूब बदले, लेकिन मोदी राज में बात शहरों, चौराहों, इमारतों से आगे निकल गई है। अब यथार्थ का नाम बदलने की कोशिश हो रही है, सच का नाम बदलकर झूठ रखने का प्रयास किया जा रहा है। ये काम तेजी और व्यापक स्तर से हो रहा है। कभी सड़क की फर्जी फोटो, कभी बॉर्डर की फर्जी फोटो, कभी फर्जी आंकड़े। ताजा मामला है फर्जी रफ्तार का। दरअसल रेल मंत्री पीयूष गोयल ने 9 फरवरी को अपने ट्वीट में वंदे मातरम वंदे भारत एक्सप्रेस का एक वीडियो पोस्ट किया, जिसमें ट्रेन एकदम तेज गति से गुजरती दिख रही है।
रेल मंत्री पीयूष गोयल ने वीडियो में ट्रेन की स्पीड बढ़ाकर बताया, चिड़िया शेहला बोली, विकास के तोते उड़ गए। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने वाहवाही लूटने के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस का एक टेम्पर्ड वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में उन्होंने मेक इन India के तहत बनी इस ट्रेन की स्पीड को तेज करके दिखाया है। वीडियो शेयर किए जाने के बाद रेल मंत्री की सोशल मीडिया पर जमकर आलोचना हो रही है। इस वीडियो को शेयर करते हुए पीयूष गोयल ने लिखा, यह एक चिड़िया है, यह एक प्लेन है। मेक इन India पहल के तहत बनी देश की semi high speed train Vande Bharat express को बिजली की गति से गुजरते देखिए। लीक ऑडियो टेप में येदियुरप्पा बोले, सुप्रीम कोर्ट के जजों को मैनेज कर सकते हैं Modi और अमित शाह। कर्नाटक के मुख्यमंत्री एच डी कुमार स्वामी ने शुक्रवार को BJP के वरिष्ठ नेता बी एस येदियुरप्पा का एक वीडियो, एक ऑडियो क्लिप जारी किया है, जिसमें वह कथित तौर पर कर्नाटक सरकार गिराने के लिए दूसरे दलों के विधायकों को पैसे का ऑफर करते सुनाई दे रहे हैं। टेप में येदियुरप्पा पर बारह विधायकों को दस दस करोड़ रुपए की रिश्वत की पेशकश करते सुनाई दे रहे हैं। उन्होंने टेप में कहा कि जो विधायक इस्तीफा देंगे, उन्हें पैसों के साथ ही मंत्री पद भी दिया जाएगा। पीएम के सामने महिला मंत्री की कमर छू रहा था BJP नेता, कांग्रेस बोली BJP से बेटी बचाओ। प्रधानमंत्री और प्रदेश के मुख्यमंत्री जिस मंच पर खड़े थे, उसी मंच पर एक मंत्री पास महिला मंत्री को गलत तरीके से छूता है। महिला ऐसे छुए जाने का विरोध करती है, पूरी घटना कैमरे में दर्ज हो जाती है, लेकिन बेटी बचाओ का नारा देने वाली BJP अपने पुरुष मंत्री का बचाव कर रही है। घटना नौ फरवरी की है, पर प्रधानमंत्री पूर्वोत्तर के तीन राज्यों अरुणाचल प्रदेश, असम और त्रिपुरा के दौरे पर थे। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में एक मंच पर जब प्रधानमंत्री Modi सीएम बिप्लब देव के साथ गार्जी बेनोलिया रेलवे लाइन का उद्घाटन कर रहे थे, ठीक उसी वक्त उसी मंच पर त्रिपुरा में खेल और युवा मंत्री मनोज कांति देव, सामाजिक कल्याण मंत्री सांतना चकमा की कमर को गलत तरीके से पकड़ रहे थे। बारह वर्षीय बच्ची की हत्या के आरोपी को नीतीश ने बनाया डीजीपी। पिता बोले, न्याय की उम्मीद अब खत्म हो गई है। अपराधी को पता होना चाहिए कि अपराध करने के बाद उसे भुगतना होगा। ये बयान है बिहार के नए डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे का, जिनको हाल ही में बिहार की नीतीश सरकार ने राज्य की कानून व्यवस्था की ज़िम्मेदारी सौंपी है। हैरानी की बात यह भी है कि साल 2012 में एक बच्ची का अपहरण करने के मामले में सीबीआई उनसे साल पूछताछ कर चुकी है और अब यही शख्स बिहार के गुंडागर्दी खत्म करने कस्में खा रहा है। विवादित डीजीपी की नियुक्ति पर विपक्षियों ने निशाना साधना शुरू किया है। राजद नेता तेजस्वी यादव ने इसे नीतीश छाप बेशर्मी भरा सुशासन करार दिया है। एएमयू में जबरन घुसकर गोदी मीडिया छात्रों को आतंकी बता रहा है, क्या यही है Modi का न्यू India? पंखुड़ी पाठक। BJP सांसद राजीव चंद्रशेखर के स्वामित्व वाले न्यूज़ चैनल रिपब्लिक टीवी द्वारा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को कथित तौर पर आतंकियों की यूनिवर्सिटी बताए जाने को लेकर सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाओं का दौर जारी है। अब समाजवादी पार्टी की पूर्व प्रवक्ता पंखुड़ी पाठक ने इस पर तेज ऐतराज जताते हुए मीडिया और सरकार पर निशाना साधा है।
BJP नेता सुब्रमण्यम स्वामी का कबूलनामा, मीडिया में हमने हमारे चमचे बहुत हैं, हम उनसे कुछ भी कहलवा सकते हैं। पिछले पाँच साल से देश का मीडिया जिस रंग में रंगा हुआ है वो ये बताने के लिए काफी है कि मीडिया का झुकाव इन पाँच सालों में देश के असल मुद्दों की ओर कम और BJP और NarendraModi की ओर ज्यादा रहा है। हालांकि ये बात ना तो मीडिया मानती है और ना ही BJP, लेकिन अब BJP नेता खुलकर कहने लगी है कि मीडिया उनके खिलाफ नहीं बोलती है क्योंकि मीडिया में उनके बहुत सारे चमचे हैं। द हिंदू का एक और बड़ा खुलासा, राफेल डील से चंद दिन पहले हटाया गया एंटी करप्शन क्लॉज देश से क्या छुपाना चाहते थे Modi. अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने राफेल पर एक नया खुलासा किया है। अखबार ने उसके पास मौजूद दस्तावेजों के हवाले से ये दावा किया है कि भ्रष्टाचार खत्म करने का दावा करने वाली सरकार ने राफेल डील साइन होने के कुछ दिन पहले डील से एंटी करप्शन क्लॉज को हटाया था। अखबार का दावा है कि सरकार ने डील से भ्रष्टाचार विरोधी जुर्माने का प्रावधान डील साइन होने के कुछ दिन पहले ही हटा दिया था। अखबार ने मौजूद दस्तावेजों के हवाले से कहा है कि फ्रांस के साथ हुए राफेल सौदे में हाई लेवल की दखलंदाजी की गई थी। द हिंदू के नए खुलासे पर बोले राहुल, चौकीदार ने खुद दरवाजे खोले ताकि अंबानी आईएएफ के तीस हजार करोड़ चोरी कर सके। अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने राफेल पर एक नया खुलासा किया है। अखबार ने उसके पास मौजूद दस्तावेजों के हवाले से ये दावा किया है कि भ्रष्टाचार खत्म करने का दावा करने वाली सरकार ने राफेल डील साइन होने के कुछ दिन पहले डील से एंटी करप्शन क्लॉज को हटाया था। अखबार का दावा है कि सरकार ने डील से भ्रष्टाचार विरोधी जुर्माने का प्रावधान डील साइन होने के कुछ दिन पहले ही हटा दिया था। अंबानी को दस दिन पहले राफेल की गोपनीय जानकारी देने के लिए Modi को जेल होनी चाहिए, राहुल। राफेल डील में एक सीक्रेट ईमेल सामने आने के बाद कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रधानमंत्री NarendraModi पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि ईमेल से साबित होता है कि पीएम Modi ने अनिल अंबानी को वो सूचना दी जिसकी खबर रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री को भी नहीं थी। मंगलवार को दिल्ली के कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस से बात करते हुए राहुल गांधी ने कहा, एयरबस कंपनी के एग्जीक्यूटिव ने ईमेल लिखा है कि फ्रांस के रक्षा मंत्री के ऑफिस में अनिल अंबानी भी गए थे। अखिलेश को रोकने वाली पुलिस माल्या, नीरव और मेहुल भाई को क्यों नहीं रोक पाई? इनसे कोई रिश्तेदारी है क्या? पिछले साल दिसंबर में हजारों करोड़ का चूना लगाने वाले विजय माल्या को लेकर खुलासा हुआ था, जिसमें कहा गया था कि एयरपोर्ट पर माल्या को रोकने के बजाय उन्हें जाने दिया गया। वहीं कारोबारी मेहुल चौकसी पर महाराष्ट्र पुलिस की जानकारी होने बावजूद उन्हें गिरफ्तार करने की जरूरत नहीं समझी। नीरव Modi को भी विदेश जाने से रोक पाने में सरकार पूरी तरह से विफल रही थी। मगर यूपी की राजधानी लखनऊ से जब पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से छात्र संघ कार्यक्रम में जाने के लिए रवाना हो रहे थे, तभी अखिलेश को यूपी पुलिस ने रोक लिया।
अखिलेश को रोके जाने पर बोली मायावती, तानाशाह BJP सपा बसपा गठबंधन से डर कर बौखला गई है। मंगलवार की सुबह उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जाने के लिए लखनऊ के अमौसी एयरपोर्ट पहुँचे, लेकिन अखिलेश यादव को फ्लाइट में चढ़ने से रोक लिया गया। अखिलेश यादव ने खुद इसकी जानकारी देते हुए कई ट्वीट किए हैं। अगर राफेल पर कांग्रेस के दावे में दम नहीं होता तो अब तक पीएम मोदी जेपीसी जाँच करा लेते, पंखुड़ी पाठक। राफेल डील में एक सीक्रेट ईमेल सामने आने के बाद कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रधानमंत्री NarendraModi पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि ईमेल से साबित होता है कि पीएम मोदी ने अनिल अंबानी को वो सूचना दी जिसकी खबर रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री को भी नहीं थी। मंगलवार को दिल्ली के कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस से बात करते हुए राहुल गांधी ने कहा, एयरबस कंपनी के एग्जीक्यूटिव ने ईमेल लिखा है कि फ्रांस के रक्षा मंत्री के ऑफिस में अनिल अंबानी गए थे। अमित शाह राफेल से जुड़ी फाइलों को ठिकाने लगाने सीएम पर्रिकर के घर पहुँचे थे कांग्रेस। गोवा कांग्रेस के प्रवक्ता जितेंद्र देश प्रभु ने राफेल को लेकर BJP अध्यक्ष अमित शाह पर बड़ा आरोप लगाया है। उनका दावा है कि अमित शाह शनिवार को गोवा इसलिए आए थे ताकि वह सीएम पर्रिकर के बेडरूम से राफेल सौदे से जुड़ी फाइलें हासिल कर सके। मंगलवार को पार्टी के राज्य मुख्यालय में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जितेंद्र देश प्रभु ने कहा, शाह का गोवा दौरा मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के घर से फाइलों को लेने के लिए था और फाइलें ले ली गई है। अर्नब के चैनल की शर्मनाक हरकत, छात्र बोले रिपब्लिक टीवी ने एएमयू को बताया आतंकियों की यूनिवर्सिटी। BJP सांसद राजीव चंद्रशेखर के स्वामित्व वाला समाचार चैनल रिपब्लिक टीवी एक बार फिर चर्चा में है। इस पर चर्चा की वजह चैनल की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में भड़काऊ रिपोर्टिंग की है। खबर है कि एएमयू में रिपोर्टिंग के दौरान चैनल की महिला एंकर के साथ छात्रों ने बदसलूकी की। इस खबर को देश के बड़े अखबार दैनिक जागरण ने अपने पोर्टल पर प्रकाशित किया है। अखबार ने लिखा, लोकसभा चुनाव से पहले अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी सियासी अखाड़ा बनता जा रहा है। कर्नाटक, येदियुरप्पा के ऑडियो टेप की जाँच होगी, स्पीकर ने एसआईटी के गठन का दिया आदेश। कर्नाटक विधानसभा के स्पीकर के आर रमेश कुमार ने मुख्यमंत्री एच डी कुमार स्वामी को विधायकों की खरीद फरोख्त वाले ऑडियो क्लिप की जाँच के लिए एक विशेष जाँच दल का गठन करने का निर्देश दिया है। स्पीकर ने जाँच पंद्रह दिनों के भीतर खत्म करके रिपोर्ट सौंपने के लिए कहा है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे स्पीकर के इस फैसले का स्वागत किए हैं। गडकरी का मोदी योगी पर निशाना, बोले अगर कोई जाति की बात करेगा तो मैं उसकी पिटाई कर दूँगा। हम जातिवाद में यकीन नहीं करते हैं, मुझे नहीं पता कि आपके यहाँ क्या है, लेकिन हमारे पाँच जिलों में जातिवाद की कोई जगह नहीं है, क्योंकि मैंने सभी को चेतावनी दी हुई है, अगर कोई जाति की बात करेगा तो मैं उसकी पिटाई कर दूँगा। ये बयान है केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का, जो पिछले दिनों कई ऐसे बयान देते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे BJP की मुश्किलें खड़ी हो गई है।
गडकरी के बयान पर बोली कांग्रेस, हनुमान जी की जाति बताकर वोट मांगने वालों की पिटाई कब करेंगे? मोदी सरकार में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि अगर कोई जाति का की बात करेगा तो मैं उसकी पिटाई कर दूंगा। गडकरी का ये बयान तब आया जब हनुमान की जाति खुद यूपी के मुख्यमंत्री योगी ने बताई थी। अब कांग्रेस ने गडकरी के बयान के बहाने सीएम योगी पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने भी बिना देरी किए गडकरी के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि भाजपा नेता नितिन गडकरी ने भाजपा की मूल राजनीति के खिलाफ बयान दिया है। कहा, कोई जातिवाद की बात करेगा तो मैं उसकी पिटाई कर दूंगा। जब किसी को उसकी पसंद का खाना खाने के लिए मार दिया जाए तो यह संविधान की हत्या है, जस्टिस चंद्रचूड़। जब किसी व्यक्ति को उसकी पसंद का खाना खाने के लिए मार दिया जाता है तो यह मौत संविधान की होती है। यह बात सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने मौका वक्त, मौजूदा वक्त में संविधान के सामने चुनौतियों पर बात करते हुए कही। उन्होंने हाल ही में घटी हुई कुछ घटनाओं का जिक्र करते हुए कहा, संविधान तब विफल हो जाता है जब एक कार्टूनिस्ट को देशद्रोह के लिए जेल में डाल दिया जाता है, जब एक ऐसे ब्लॉगर को जमानत के बदले जेल मिलती है जो धार्मिक वास्तुकला का आलोचक था, तो संविधान विफल हो जाता है। जिस योगी पर दर्जनों मुकदमे हो, वो कह रहे हैं कि अखिलेश अराजकता फैलाने इलाहाबाद जा रहे थे। सपा। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एवं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव मंगलवार की सुबह इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जाने के लिए लखनऊ के अमौसी एयरपोर्ट पहुंचे, जहां उन्हें फ्लाइट में चढ़ने से रोक लिया गया। अखिलेश यादव को इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्र संघ एनुअल फंक्शन में बतौर मुख्य अतिथि बुलाया गया था। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी ने खुद इस बारे में उनसे अनुरोध किया था कि सपा अध्यक्ष के दौरे से यहां छात्र संगठनों के बीच विवाद पैदा हो सकते हैं और कानून व्यवस्था को लेकर हालात खराब हो सकते हैं।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।